जब स्वामी विवेकानंद जी, जिनका नाम नरेंद्र था, रामकृष्ण परमहंस के पास गए तो पहला प्रश्न उन्होंने किया, क्या आपने भगवान देखा है? राम कृष्ण परमहंस कहने लगे, हंसने लगे, कहने लगे, नरेंद्र, जैसे मैं तुम्हें देख रहा हूं, तुमको विजुलाइज कर रहा हूं, तुम मेरे सामने बैठे हो, जैसे मैं तुम्हें देख रहा हूं, ऐसे ही मैंने भगवान को देखा है, जिसे कहते हैं साक्षात, फेस टू फेस। और किसी चीज को आप फेस टू फेस कैसे देखेंगे कि उसके बीच में कोई पर्दा ना हो। आप मुझे देख रहे हैं फेस टू फेस, जो आगे बैठे हैं वो बहुत आगे आगे हैं, देख रहे हैं महाराज जी बैठे हैं, इसलिए हमको आप स्पष्ट देख रहे हैं कि हमारे आपके बीच में कोई पर्दा नहीं है। अगर पर्दा लग जाएगा तो आप हमें देख नहीं पाएंगे। तो कहने का मतलब फेस टू फेस देखा कैसे जाएगा? जब कोई बीच में पर्दा नहीं होगा, कोई बीच में फ्रिक्शन नहीं होगा, कोई बीच में ऑब्स्टिकल नहीं होगा, कोई बीच के अंदर मल, विक्षेप, आवरण हमारे शास्त्र कहते हैं वो नहीं होगा। तो हमारे शास्त्रों के अंदर प्रमाण, प्रमाण वृत्ति के अंदर प्रमाण के तीन मुख्य बिंदु बताए गए। पहला होता है प्रत्यक्ष, जिसको हम कहते हैं सीइंग इज बिलीविंग, देखा तो भाई सत्य है। कोर्ट में भी आदमी कहता है साहब मैंने इसको देखा, अपनी आंखों से देखा है। Seeing is believing. Second क्या है? अनुमान। आपने देखा नदी में पानी बहुत ज्यादा आ गया तो आपने पहाड़ों पर वर्षा नहीं देखी, पर अगर नदी में ज्यादा पानी आ गया है तो पहाड़ों पे वर्षा हुई होगी, ये अनुमान है। आपने दूर से धुआं देखा, आपने आग तो नहीं जलती हुई देखी, दूर से धुआं देखा आपने। पुराने जमाने में लोग स्मोक सिग्नल किया करते थे, कोई अगर संदेश देना है तो धुआं जला देते थे, दूर से धुआं दिखाई देता था और संदेश पहुंच जाता था, उसको कहते हैं स्मोक सिग्नल। तो कहने का मकसद, धुआं अगर जल रहा है, धुआं दिख रहा है तो वहां आग जल रही होगी, बिना आग के धुआं नहीं हो सकता। पर हमने आग को नहीं देखा, धुआं देखा है। जैसे सृष्टि बनी है तो भाई बनाने वाला कोई होगा, तो अनुमान हम करते हैं कि परमपिता परमात्मा होगा। और तीसरा बिंदु है आगम और निगम, जो हमारे शास्त्र हैं, शास्त्रों में लिखा है तो भगवान होगा।
पर गुरु महाराज की कृपा से जब पर्दा हट जाता है, अर्जुन भी भगवान में विश्वास करता था पर जानता नहीं था। भगवान कृष्ण की शरणागत हो गया। जब भगवान कृष्ण की शरणागत हो गया, भगवान ने उसका तीसरा नेत्र खोला। दो नेत्रों से हम सारे संसार को देखते हैं और आध्यात्मिक जगत को देखने के लिए शंकर जी का तीसरा नेत्र होता है। इसीलिए भगवान गीता में कहते हैं कि अर्जुन, मेरे वास्तविक रूप को देखने के लिए, क्योंकि ये बाहरी आंखों से बाहरी संसार दिखाई देगा और जो अंदर की आंख है उससे तुझे आध्यात्मिक संसार दिखाई देगा। तो मैं मेरी वास्तविकता को जानने के लिए मैं तुझे दिव्य नेत्र देता हूं। जो दिव्य नेत्र, जिनको दिव्य चक्षु कहा गया, डिवाइन आईज कहा गया, तो ये सदगुरु महाराज से प्राप्त होते हैं। तभी कहा, बंदो गुरुपद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि महामोहतम पुंज जासु वचन रवि कर निकर। तो वो जो नाम है जिससे सारा संसार पैदा हुआ है, आप जहां जहां जाते हैं आपका नाम आपके साथ साथ जाता है। यहां पर लाखों आदमी की भीड़ बैठी हुई है, इस भीड़ में से कोई आदमी ऐसा नहीं होगा जो अपने नाम को अलमारी में बंद करके अपने घर में छोड़ाया होगा। जहां भी आप जाओगे आपका नाम आपके साथ होगा। ऐसे ही परमपिता परमात्मा जहां होगा उसका नाम भी निश्चित रूप में होगा। तब हमारे संत कहते हैं, कोटि नाम संसार में ताते मुक्ति न होए। सैकड़ों भगवान के नाम हैं, वो लीलाओं के नाम हैं। भगवान का गुण जो है उसका बखान करते हैं। भगवान कृष्ण को गुजरात में कहते हैं रण छोड़ जी। भगवान लड़ाई के मैदान से भाग गए थे, उनके भागने को कह दिया गया रण छोड़ जी। आप कभी-कभी जाओगे कहेंगे रण छोड़ जी महाराज की जय हो। तो भगवान का एक काम, बाल गोपाल, भगवान बालक बन गए तो बाल गोपाल हो गया नाम। भगवान का नाम माखन चोर है। माखन चोर का मतलब जिसने मक्खन को चुराया हो। भगवान ने अगर मक्खन की चोरी की तो उनका नाम माखन चोर पड़ गया। ऐसे भगवान के अनेक नाम हैं, ये गुणवाचक नाम हैं। पर कहा कोटि नाम संसार में ताते मुक्ति न होए, आदि नाम जो गुप्त जप। भगवान का जो ओरिजिनल नेम है, जो था, है और रहेगा। नानक है भी सच, नानक होसी भी सच और नानक जुगाद भी सच। जो है, था और रहेगा, वो जो प्रभु का नाम है जिससे सारे संसार का सृजन हुआ है। इसीलिए भगवान गीता में कहते हैं कि मैंने विवस्वान को, सूर्य को ये ज्ञान दिया, सूर्य ने राज ऋषियों में ज्ञान दिया। आज हम विज्ञान के माध्यम से पढ़ते हैं कि सबसे पहले सूरज था, सूरज में एक विस्फोट पैदा हुआ, उस विस्फोट से अलग-अलग टुकड़े बन गए जो आज प्लैनेट्स कहलाते हैं, ग्रह कहलाते हैं, और ये सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा कर रहे हैं। तो भगवान भी कहते हैं कि मैंने वो अक्षर ब्रह्म, वो जो नाद है, वो जो शब्द है, उसका ज्ञान सूर्य को कराया। तो एक ऐसी वाइब्रेशन है, क्योंकि एटम के अंदर एक न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के चारों ओर इलेक्ट्रॉन परिक्रमा कर रहे हैं, उसके अंदर जो शक्ति है परिक्रमा कर रही है, इलेक्ट्रॉन्स परिक्रमा कर रहे हैं। ये स्पंदन सारे पदार्थ में है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। भगवान ने कहा संसार कैसे बना है? सत, रज और तम से बना है। उसी को विज्ञान इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन कह करके फंडामेंटल पार्टिकल्स कहता है। तो ये सारा संसार जो बना है ये तीन तत्वों से बना है, तीन फंडामेंटल पार्टिकल से बना है। और ये वाइब्रेशन जो है इसी को नाद कहा गया। कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमर नर उतर ही पारा। कलिकाल में उद्धार कैसे होगा? कलिकाल कहा, रामचरितमानस कहती है कलिकाल केवल नाम के सुमरण मात्र से, प्रभु का जो नाम है उसके सुमरण मात्र से कल्याण होगा। जब हम प्रभु का नाम का सुमरण करते हैं तो उसका स्पंदन, उसकी वाइब्रेशन से हम ट्यूनिंग करते हैं। आपने देखा होगा हम रेडियो चलाते हैं तो रेडियो में उस स्टेशन को ट्यून करते हैं, टेलीविजन चलाते हैं तो टेलीविजन को उस फ्रीक्वेंसी के साथ ट्यून करते हैं। और ट्यूनिंग से क्या होता है कि वो जो चलचित्र का प्रसारण सारे व्यापक तरीके से हो रहा है, वायुमंडल में रेडियो का प्रसारण, टेलीविजन का प्रसारण व्यापक होता है, पर जब आप उस पर ट्यून करते हैं तो वो प्रसारण आपके टेलीविजन पर आने लगता है।
इसी प्रकार से साधना करने से, ध्यान करने से हम उस शब्द के साथ अपनी ट्यूनिंग करते हैं और जब हमारी ट्यूनिंग हो जाती है, हमारी फ्रिक्वेंसी उसमें जो है एक साथ हो जाती है, तब प्रभु का दर्शन हमको सुलभ हो जाता है, हम उसका साक्षात्कार करने लगते हैं, जिसको सेल्फ Realization कहा गया।